Hello guys, welcome to Share Market India YouTube channel.
जी, आप डिक्सन टेक के चार्ट्स पुल अप करिए सर, क्योंकि यहाँ पर नतीजे आते हुए दिख रहे हैं और फर्स्ट कट थोड़े सुस्त नतीजे दिख रहे हैं। मुनाफा बासठ करोड़ से घटकर छियालीस करोड़ का आपको आते हुए दिखा है। आय हालाँकि बढ़कर आई है, लगभग 2180 करोड़ से बढ़कर इनकी आय में बड़ा आपने इजाफा आते हुए देखा है। 40 परसेंट आय में आपने बढ़त देखी है, 3000 करोड़ से ज्यादा की इनकी आय आती दिखी, तो आय में अच्छा उछाल देखा है, हालाँकि मुनाफा ओवरऑल आपको गिरकर आते हुए दिखा है।
बहुत ही खराब है जी।
मुनाफा तो खराब सर, ओवरऑल भी अच्छे नहीं लग रहे।
मुनाफा नहीं, ओवरऑल रिजल्ट ही मतलब हाँ मतलब अगर
हाँ, आय अनुमान से कम दिख रही है सर। हम्म, हमने अनुमान 3240 करोड़ का लगाया था।
हाँ आई भी मतलब अनुमान से करीबन करीबन 200 करोड़, पौने दो सौ, दो सौ करोड़ कमाई है।
हाँ, कम आई है,
रेवेन्यू पे तो मिस किया ही किया, इसका मतलब क्लियर कट है वही। कॉस्ट प्रेशर जबरदस्त है डिक्सन में।
कॉस्ट प्रेशर है।
ये तो रिजल्ट मेरे ख्याल से मार्जिन बहुत ही खराब आएँगे, ये रिजल्ट तो बड़े खराब दिख रहे हैं।
आ ही रहा है। हम्म,
अभी प्रॉब्लम क्या है इस मार्केट में, हाई पी मल्टीपल वाले स्टॉक्स में गुंजाइश ही नहीं है आपके लिए गल, गलती करने की।
गुंजाइश करेक्ट सर। हम्म,
ऑपरेटिंग प्रॉफिट सिर्फ 100 करोड़ से 103 करोड़,
हाँ, अनुमान 133 करोड़ का था तो हाँ।
माय गॉड, 30% की बीट है। माय गॉड, ऑपरेटिंग लेवल पर 130 के सामने एक 100 करोड़,
हम्म, कमजोर है। हम्म, अनुमान 130 का था, हाँ, उसके सामने 100 करोड़, बहुत खराब है बिल्कुल सर।
बहुत ही खराब रिजल्ट है। हम्म, डिक्सन के रिजल्ट तो बेहद खराब नजर आ रहे हैं। मतलब डिक्सन से आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते ये रिजल्ट्स, क्योंकि जनरली ऑपरेशनल एफिशिएंसी, रेवेन्यू, ये ये मिस होने वाली चीज है नहीं जी।
एक्सपेक्ट नहीं करेंगे बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल।
एक्स्ट्रा 900 करोड़ पे सिर्फ 3 करोड़ कमाया एबिटा, ये सोचिए आप।
हम्म,
900 करोड़ आपकी आय बढ़ी है, एबिटा सिर्फ 3 करोड़ बढ़ा है।
आय बढ़ी है, उस पर एबिटा से 3 करोड़ बढ़ है।
मतलब आप सिर्फ रेवेन्यू कर रहे हैं, प्रॉफिट नहीं बना रहे हैं।
हम्म,
बिल्कुल मार्जिन प्रेशर,
हाँ करेक्ट, गजब का
मार्जिन प्रेशर आएगा बिल्कुल सर।
तगड़ा प्रेशर।
मार्जिन प्रेशर है।
हम्म,
माय गॉड, मतलब ये तो स्टॉक की डी रेटिंग कर देगा ये नंबर तो, मतलब
हम्म, आ गए सर 3.35%, 4.6% से घटकर,
माय गॉड 3.35 खाली, बहुत ही खराब नंबर है।
बहुत ही खराब नंबर सर।
उफ, चलिए तो स्टॉक 5% नीचे भी है, नंबर्स बे, बेहद बेहद खराब है नंबर्स, इसमें कोई डाउट ही नहीं है।
एकदम रिएक्ट भी करता हूँ।
एक बार जरा अब चार्ट देखिए, चार्ट देखने का सही समय अब आया है।
कुणाल
आ, कुणाल जी जरा चार्ट देखिए, नंबर बड़े खराब दिख रहे हैं इस वक्त।
अनिल जी चार्ट भी बेहद खराब है। अनिल जी स्टॉक बावन सौ रुपए के स्तरों से सीधा वर्टिकली नीचे गिरा है और मुझे लगता है कि अभी भी इसके लिए इन स्तरों पर सपोर्ट नहीं है। सपोर्ट 3800 से 3900 के बीच में मुझे दिखाई पड़ता है, तो दो ढाई सौ रुपए और गिर सकता है, लेकिन अब बेचने के लिए देर हो चुकी है। तो मेरी राय में 3900 के आसपास देखते हैं क्या ये उन स्तरों को होल्ड कर पाता है। अगर होल्ड कर पाता है तो इसमें कुछ स्थिरता लौटेगी, काफी लंबा एक कंसोलिडेशन होगा, फिर जाकर के तेजी देखने को मिलेगी। तो तुरंत कोई तेजी बनेगी इसकी संभावना बिल्कुल नहीं है, तो बिल्कुल खरीदारी की राय इन स्तरों पर नहीं।
हम्म, खरीदारी तो बिल्कुल करें ही नहीं, और देखते हैं कि कितना और गिर सकता है, क्या हो सकता है, वो देखने वाली बात है।
बिल्कुल नहीं करनी है। हम्म, चंबल भी है।
लेकिन नंबर्स बेहद खराब है। ये है आपके लिए डिक्सन टेक्नोलॉजी के नंबर्स। अच्छी कंपनी है और जनरली अब तक, लेकिन एक चीज है वरुण, इंटरेस्टिंग है, मतलब 900 करोड़ के एडिशनल रेवेन्यू पर सिर्फ 3 करोड़ का एडिशनल काम करे।
हम्म, एब्सोल्युटली।
ये कैलकुलेशन आपने बड़ी फास्ट की, जोरदार कैलकुलेशन दी है ना।
राइट।
हाँ।